नमस्कार, स्वागत है आपका Meenakshis kitchen में। आज मैं शेयर करूंगी Pinata cake की रेसिपी। Pinata cake आजकल ट्रेंड में है। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है ये Pinata cake का मोल्ड। मैंने हार्ट शेप का मोल्ड लिया है और ली है मैंने यहाँ पर ये चॉकलेट। मैंने यहाँ पर 200 ग्राम चॉकलेट ली है। मैंने मिल्क और डार्क चॉकलेट मिक्स करके ली है। जो भी चॉकलेट आपके पास अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। इसे हम मेल्ट करेंगे डबल बॉयलर पे। चाहे तो इसे आप माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। माइक्रोवेव में मेल्ट करने के लिए पहले 30 सेकेंड इसको आप मेल्ट कर लीजिए। एक बार ये चला लीजिए, इस तरीके से चला चला कर इसे आप मेल्ट कर लीजिए। डबल बॉयलर में मेल्ट करने के लिए मैंने पैन में पानी रख दिया था गर्म करने के लिए। गैस को स्लो हीट पे रखेंगे। चॉकलेट को लगातार स्टर करते हुए हम मेल्ट कर लेंगे। इसके लिए जो भी चॉकलेट आपको पसंद हो आप ले सकते हैं, चाहे तो आप वाइट चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए चॉकलेट हमारी मेल्ट होना शुरू हो गई है। कुछ एक मिनट में ये अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। लगातार स्टर करते रहेंगे इसको हम। तो ये देखिए चॉकलेट हमारी अच्छे से मेल्ट हो गई। अब इस मेल्ट की हुई चॉकलेट को हम मोल्ड में लगाएंगे। इसको सेट करने के लिए हमें इसमें 2 लेयर लगानी होंगी चॉकलेट की। तो फ़िलहाल मैं पहली लेयर लगा रही हूँ चॉकलेट की। एजेस को भी आप अच्छे से कवर कर लें। इस तरीके से एजेस के ऊपर अच्छे से चॉकलेट लगा लें आप। तो ये देखिए मैंने पहली लेयर चॉकलेट की लगा ली है। अब इसको हम सेट करने के लिए रख देंगे करीबन 10 मिनट के लिए। 10 मिनट बाद ये देखिए चॉकलेट हमारी सेट हो गई अच्छे से। अब मैं दूसरी लेयर चॉकलेट की इसके ऊपर लगाऊंगी। अगर आपकी चॉकलेट हार्ड हो गई है तो इसको आप फिर से मेल्ट कर लें। अब बिल्कुल सेम प्रोसेस से हम एजेस को कवर करते हुए सेकेंड लेयर भी चॉकलेट की लगा लेंगे। तो ये देखिए सेकेंड लेयर चॉकलेट की मैंने लगा ली है। अब इसको हम सेट होने के लिए करीबन 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि चॉकलेट हमारी अच्छे से सेट हो जाए। तो ये देखिए मोल्ड में चॉकलेट सेट हो गई अच्छे से। अब इसे हम डीमोल्ड करेंगे। बिल्कुल सावधानी से इसे आप डीमोल्ड करें ताकि इसके एजेस टूट ना जाएं। और इस Pinata cake को हम मोल्ड से निकाल लेंगे। तो ये देखिए Pinata cake की शेप एकदम परफेक्ट आई है हमारी, एकदम अच्छे से निकल के आया है हमारा Pinata cake. अब इसके नीचे रखने के लिए मैं एक सॉफ्ट स्पॉन्ज बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर लिया है ये 1 कप मैदा। सारी चीज़ों को मैं छान रही हूँ। 1 कप मैदा और 3/4 कप ली है मैंने यहाँ पर पिसी हुई चीनी। 1 टीस्पून ऐड करेंगे इसमें हम बेकिंग पाउडर। हाफ टी स्पून ऐड करेंगे इसमें हम बेकिंग सोडा। हम यहाँ पर Eggless cake बना रहे हैं। 2 टेबलस्पून ऐड कर रही हूँ मैं इसमें Cocoa Powder.
इन सबको हम एक बार ही छान लेंगे ताकि जो इसमें लम्स हैं वो निकल जाएं और इसमें एयर भी ट्रैप हो जाए। तो ये देखिए मैंने इसको छान लिया है। छानने के बाद मैं इसे साइड में रख दूंगी। अब मैंने यहाँ पर एक और बोल ले लिया है। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1/4 कप ऑयल। ऑयल जो इसमें आप ऐड करें उसमें कोई फ्लेवर नहीं होना चाहिए। चाहे तो आप 1/4 कप मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ कप यूज़ करेंगे इसमें हम दही। दही जो आप यूज़ करें खट्टी नहीं होनी चाहिए। और इन दोनों को अच्छे से हम विस्क कर लेंगे, एकदम स्मूथ कर लेंगे अच्छे से, ताकि दही और ऑयल अच्छे से मिक्स हो जाए। आप चाहें तो इन दोनों को मिक्स करने के लिए इलेक्ट्रिक बीटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए दही और ऑयल अच्छे से मिक्स हो गए हैं, आपस में इंकॉर्पोरेट हो गए हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ टी स्पून vanilla essence. इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम केक को बेक करने के लिए कढ़ाई गैस पे रख देंगे गर्म करने के लिए। इसमें मैंने नमक डाल दिया और ढक्कन लगाकर इसे हम 10 मिनट के लिए प्री हीट करने के लिए रख देंगे। और मैंने केक का टिन भी पहले से ही तैयार कर लिया है। इसको मैंने बटर पेपर से लाइन कर लिया है। अब हम ड्राई और वेट इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करेंगे। धीरे धीरे सारा इसमें हम डालते जाएंगे और इसको हम मिक्स करते जाएंगे। इसको मिक्स करते समय हम डायरेक्शन एक ही रखेंगे और सारा मिक्सचर डालकर इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। धीरे धीरे ऐड करते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। तो ये थोड़ा सा मिक्सचर बचा है, इसे भी हम मिक्स कर देंगे। तो ये केक का बैटर हमारा काफ़ी ड्राई है। थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दूध, करीबन 2 टेबलस्पून दूध मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो ये देखिए Chocolate cake के स्पॉन्ज के लिए बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब इस सारे बैटर को मैं डाल दूंगी केक के टिन में इसको बेक करने के लिए। सारा बैटर केक के टिन में डालने के बाद इसको हम एक दो बारी इस तरीके से टैप कर देंगे ताकि ये इवनली स्प्रेड हो जाए। अब इस केक को हम बेक करने के लिए रख देंगे कढ़ाई में। इस केक को हम करीबन 35 से 40 मिनट के लिए बेक करेंगे या फिर जब तक अच्छे से ये पक ना जाए। और गैस को लो टू मीडियम हीट पर ही रखेंगे और इसको ढक्कन लगाकर हम बेक होने के लिए रख देंगे। करीबन 40 मिनट बाद मैं केक को चेक कर रही हूँ। इसमें हम टूथपिक डालकर इसको देखेंगे तो ये देखिए टूथपिक बिल्कुल क्लीन आई है। इसका मतलब केक हमारा तैयार हो गया है। अब हम केक को कढ़ाई से निकाल लेंगे।
अब इस केक को हम ढक के रख देंगे ठंडा होने के लिए। तब तक हम Pinata cake को गार्निश कर लेंगे। पहले हम Pinata cake को इवन कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर पैन हल्का सा गर्म कर लिया था। इस तरीके से गर्म पैन में Pinata cake को रब कर लेंगे ताकि इसका बेस इवन हो जाए नीचे से। तो ये Pinata cake के एजेस हमारे बिल्कुल इवन हो गए हैं। इसे मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब मैं इसको गार्निश कर रही हूँ मेल्टेड वाइट चॉकलेट से। कैसे भी इसको आप गार्निश कर सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ ये गोल्डन पर्ल्स। तो ये Pinata cake हमारा तैयार हो गया। और केक के बेस में रखने के लिए जो हमने चॉकलेट का स्पॉन्ज बनाया है ये भी ठंडा हो गया है। अब इसे हम डीमोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से पहले एजेस को अलग कर लेंगे हम टिन से। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो इस तरीके से मैं टिन को उल्टा कर दूंगी, हल्का हल्का टैप करके मैं केक को निकाल लूँगी। और जो हमने पेपर लगाया था इसको हम निकाल के साइड में रख देंगे। आप चाहें तो Pinata cake के बेस में चॉकलेट्स भी रख सकते हैं, अगर आप ये स्पॉन्ज ना बनाना चाहें तो। तो ये देखिए सॉफ्ट सा स्पॉन्ज बन के हमारा तैयार हुआ है चॉकलेट का। अब इसे हम हार्ट शेप में कट करेंगे। केक को हार्ट शेप में कट करने के लिए जो पेपर हमने केक से निकाला था उसी को हम यूज़ करके हार्ट शेप में केक को कट कर लेंगे। पेपर को इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे और पेपर को पहले हम हार्ट शेप में कट कर लेंगे और इसको हम केक के ऊपर रख के केक को हार्ट शेप में कट कर लेंगे। तो इस तरीके से सीजर से मैं पेपर को कट कर रही हूँ पहले। अगर आपके पास कोई मोल्ड हो हार्ट शेप का तो उसे भी रख के आप इसे कट कर सकते हैं। अब इस पेपर को हम केक के ऊपर रख लेंगे। अब हम केक को भी Knife से कट कर लेंगे। इस तरीके से मैं केक को कट कर लेती हूँ। और जो साइड से ये केक बच जाएगा, चाहे तो इसे आप ऐसे ही खा सकते हैं या फिर इसके आप चॉकलेट पॉप्स भी बना सकते हैं। तो ये देखिए केक को मैंने कट कर लिया है हार्ट शेप में। अब इसके साइड से जो केक एक्स्ट्रा है इसे हम निकाल लेंगे। तो ये हार्ट शेप का केक बनके हमारा तैयार हो गया। तो ये Pinata cake और इसके बेस के लिए जो हमने चॉकलेट का स्पॉन्ज बनाया है दोनों ही हमारे तैयार हो गए। अब हम Pinata cake को असेंबल कर लेंगे।
तो पहले मैं इस बोर्ड के ऊपर रख रही हूँ चॉकलेट का स्पॉन्ज जो हमने बनाया है। अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ चॉकलेट स्प्रेड। चॉकलेट स्प्रेड लगाना ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है, आप लगाएं या ना लगाएं। चाहे तो आप चॉकलेट सिरप भी लगा सकते हैं। इसको हर तरफ हम बराबर स्प्रेड कर लेंगे। तो मैंने केक के ऊपर चॉकलेट स्प्रेड और सिरप दोनों ही लगा दिए हैं। अब मैं इसको गार्निश कर रही हूँ स्प्रिंकलर से। थोड़ी सी मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर ये जेम्स, इसे कलरफुल लगेगा देखने में। तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कैसे भी इसे गार्निश कर सकते हैं। अब मैं इसे कवर करूँगी Pinata cake से। तो ये देखिए Pinata cake बनके हमारा तैयार हो गया। इसे हम कट नहीं करेंगे, इसको हम स्मैश करेंगे इस तरीके से हैमर से। इस Pinata cake को आप किसी के बर्थडे के लिए या फिर किसी और ओकेजन के लिए भी बना सकते हैं। तो तैयार है हमारा ट्रेंडिंग Pinata cake. अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।